Kusth Rog और कोढ़, कोढ़ जैसे आपके शब्द से ही लग रहा है और ये समाज में जो चीज़ें हैं कि कोढ़ी एक शब्द था जिसके लिए अब तो नहीं, इक्कीसवीं शताब्दी में तो हम लोग अच्छे से हैं कि ये बीमारी ऑलमोस्ट इरेडिकेशन की ओर है, कम दिखती है। लेकिन पिछली शताब्दी में जब ये लेप्रोसी और कोढ़, तो कोढ़ शब्द से ही लोग भयभीत हो जाते थे, गांव के गांव उनको किनारे कर देते थे जो लोग इस तरीके की बीमारी से ग्रसित होते थे। तो ये बीमारी जो है लेप्रोसी, ये एक तरीके के बैक्टीरिया से होती है और उस समय भी लोगों को पता चला था, लेकिन चूंकि इस तरह मीडिया और लोग जागरूक नहीं होते थे तो उसको वो शाप समझते थे, तो शापित हो गया तो उसको फिर किनारे कर देते थे, गांव से बाहर बैठा रहता था। लेकिन अब हमें पता है कि ये एक तरीके का बैक्टीरिया है, जैसे ट्यूबरकुलोसिस टीबी है एक बैक्टीरिया, उसी ग्रुप का एक माइकोबैक्टीरियम लेप्रा एक बैक्टीरिया है जिसकी वजह से ये बीमारी होती है, जो कि स्किन, स्किन का डिस्फिगरमेशन होता है और नर्व एंडिंग्स जो नर्व्स पर डैमेज करते हैं, तो इसकी वजह से उंगलियां टेढ़ी मेढ़ी और ये सब चीज़ें होती हैं। ये माइकोबैक्टीरियम लेप्रा की वजह से होता है और लोग जब ये बीमारी हो तो इसका इलाज करते हैं। जब उनका थोड़ा सा इलाज में इसमें देरी हो जाती है लोगों की, शुरू में नहीं पहुंच पाते हैं। जब कोई सिम्टम ज़्यादा पहुंच जाता है तो लोग इलाज करते हैं। अब तो ऐसी स्थिति नहीं है, लेकिन आज से 40-50 साल पहले ऐसी स्थिति थी। लेकिन इसका इलाज पूरा है और लोग अक्सर इलाज पूरा नहीं करते हैं। जैसे छः महीने का इलाज बताया जाता है, उनको आराम मिलने लगा, वो हट जाते हैं। तो इससे जो है ये इलाज उस जो कंप्लीट इलाज नहीं हुआ है जिससे, उससे वो दूसरे को फैल जाता है। तो इससे ये देखना पड़ेगा कि इलाज जो भी करें वो कंप्लीट करें। लक्षण तो इसके आ, ऐसे लक्षण होते हैं कि जैसे डिसफिगरमेंट ऑफ स्किन का जो होता है, सोर होता है, घाव बन जाता है और सूजन, लम्प्स बन जाते हैं जॉइंट्स पे, नर्व डैमेज होता है, सनसनाहट मतलब जो सेंसिटिविटी है वो ख़त्म हो जाती है, पैचेस बन जाते हैं और मसल्स वीकनेस हो जाती है, आईब्रोज कम होने लगते हैं। ये सब चीज़ें इसके लक्षण में हैं। लेकिन आ, देखा गया है कि अब ये सब चीज़ें सरकारों के अथक प्रयास से, आ, लोगों के जागरूक होने से, दवा करने से, मेडिसिन चूँकि इसकी 100% दवा है और 100% क्योर हो जाता है, तो ये सब चीज़ें समाज में बहुत कम हो गई हैं और अब बहुत ढूंढने से कभी कभार मिलते हैं। हम लोग जाते हैं तो जैसे लेप्रोसी के जो पार्ट लिम्स के लिए जो पैर ख़राब हो जाते हैं और इसके लिए तो कहीं भी हमें तो इधर 2-4 सालों से नहीं दिखते हैं। इसका मतलब ये बीमारी काफ़ी कंट्रोल में है और लोगों के जागरूकता अभियान से और दवा हो जाने से सही समय पे इलाज हो जाता है, तो उससे काफ़ी कुछ अंतर पड़ा है।
जैसा कि Leprosy के बारे में यह है कि इसका इलाज 100 परसेंट क्योर है, निश्चित रूप से ये इलाज करने का है, लेकिन सही समय पे अगर व्यक्ति पहुंच जाता है। अब उसका अगर डैमेज हो चुका है बहुत सारा तो इरिवर्सिबल है, वो डैमेज वापस नहीं आता है, लेकिन फर्दर डैमेज नहीं होगा। लेकिन अब जागरूकता इतनी हो गई है और हमारी हेल्थ सेक्टर इतना अच्छा हो गया है कि लोग जल्दी आ जाते हैं और हमारे पास इसके मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट है। कुछ ऐसे तरीके के हैं, वो डॉक्टर देखते हैं, स्किन के स्पेशलिस्ट हैं, वो देखते हैं। कुछ दवाएं छः महीने की चलती हैं, कुछ दवाएं दो साल के लिए चलती हैं और वो अलग अलग कैटेगरी बनाई जाती है। टेस्ट होते हैं, टेस्ट के बाद से डिसाइड हो जाता है कि लेप्रोसी ही है, तो उसके बाद से उसका इलाज हो जाता है। जो र्यूमर्स होते थे अन्य बीमारियों की वजह से, अब वो र्यूमर्स चूँकि ख़त्म हो गए, समाज इसको एक्सेप्ट करने लगा है कि यह भी एक बीमारी है। समाज किसी भी बीमारी को बीमारी की तरह एक्सेप्ट करेगा तो हम उससे ज़्यादा तरीके से लड़ सकते हैं और जीत सकते हैं। जब हम समाज उसको एक स्टिग्मा बना लेता है किसी भी बीमारी को, तो लोग छिपाने लगते हैं और जब छिपाते हैं तभी वो बीमारी अपने सीवियरिटी में बढ़ती है, अपने इलाज का अंतिम चरण में जब हो जाता है तो लोगों को पता चलता है, उससे इलाज में बहुत कठिनाई आती है। लेप्रोसी को ठीक होने के पीछे कारण यही है कि पिछले सालों में लोग तुरंत अस्पताल में आए हैं और उसका बहुत अच्छा एंटीबायोटिक आया है और उसके इलाज भारत सरकार ने, प्रदेश सरकार ने इलाज मुफ्त उपलब्ध कराया है। पूरी दवा उनको एक दी जाती है, जितने दिन का कोर्स होता है वो अगर दवा खा लें, बीच में बंद नहीं करनी है दवा। सबसे खास बात ट्यूबरक्लोसिस और लेप्रोसी का यही है कि दवा बीच में नहीं बंद करनी है। थोड़ा सा आराम हो जाता है लोगों में, लक्षण कम हो जाते हैं तो वो इलाज बंद कर देते हैं, जिससे लक्षण फिर बढ़ बहुत बढ़ जाता है और उससे रेजिस्टेंस पैदा होते हैं बैक्टीरिया के ऊपर, तो हम उसको लड़ने में थोड़ी सी कठिनाई प्राप्त होती है। कुष्ठ रोग से बचने के लिए सिर्फ और सिर्फ यही है कि जितनी जल्दी अगर कोई चकत्ता शरीर में आ रहा है या कोई चीज़ उसको लग रहा है कि सुन्न पड़ा रहा है, कोई स्किन का कोई पार्ट सुन्न पड़ रहा है, तो तुरंत डॉक्टर के पास संपर्क करे, इधर उधर ना भटके। कहीं भी लोग छोटे जगहों पे देखा गया है इसके चक्कर में ओझाओं और भूत प्रेत वालों के चक्कर में ज़्यादा इसके लिए पड़ते हैं, इसमें नहीं पड़ने की ज़रूरत है। जो भी हमारे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, और इतने अब तो चेन ऑफ हॉस्पिटल्स और हॉस्पिटल की गुणवत्ता इतनी अच्छी हो गई है, कहीं भी वो जाएं, एक सिंपल सा टेस्ट होता है, उस टेस्ट को करेंगे और ये निर्धारित हो जाएगा कि लेप्रोसी है या नहीं है। अगर तो अर्ली डिटेक्शन इसका सबसे महत्वपूर्ण रोल है और उसका कांटेक्ट में ना लोग रहें, जिसको है उससे थोड़ा सा दूर रहें, इलाज शुरू कर दें, उसके बाद से वो समाज में फिर से ठीक से रह सकते हैं।